वेलकम टो इस चैनल गाइज ये एक टाइमलेस रीडिंग है गाइज जब भी इसे आप देखेंगे ये रीडिंग आपसे रेजोनेट होगी आज हम जानेंगे कि आपकी परसन की करंट एनरजी इस क्या है और आपके परसन की तरफ से आपको next action क्या देखने मिलने वाला है आईए जानते हैं फर्स्ट कार्ड आपके लिए आया हुआ है एट ओफ कप्स सिकंड कार्ड नाइट ओफ सोर्ट थर्ड कार्ड टैम प्रिंस देखें ये आपके परसन की फीलिंग्स है हम देखेंगे कि आपके परसन की फीलिंग्स क्या है फर्स्ट कार्ड आपके लिए आया हुआ है एट ओफ कप्स यहाँ पर ये परसन बहुत ज़दा emotional निज़र आ रहे है इनका यहाँ पर ऐसा मन कर रहा है कि सब को छोड़ छड़ के यह कही चले जाए यहाँ पर कही न कही इनका transformation period चल रहा है तो इस transformation period के चलते हुए यह परसन जो है बहुत ही ज़दा negative situation में या negative energy में नज़र आ रहे है यहाँ पर सुधार नज़र आ रहा है आप लोग के relation में सुधार जरूर है यह person आना भी चाहते है आपके पास में लेकिन कही न कही इनकी energies बहुत slow है slow energies है यह ज़रूर आएंगे आपके पास में लेकिन इनको आने में थोड़ा time लगेगा यहाँ पर ऐसी energies है next card के अगर बात की चाहे temperance का card है आने वाले two weeks to two months के अंदर-अंदर आप लोग के relation में कोई सुधार होता देख सकते हो आप लोग temperance की card के चुको यह समझा रहा है कि divine की blessings भी है आपके relation में and यह sun जो है यह कई न कई एक new beginning भी show करता है growth, creativity आप लोग के relation में आपको देखने मिलने वाली है देख लेते हैं next action क्या होने वाला है आप लोग के relation में यह person next आपके लिए बहुत दा controlling energies में रहने वाले है मतलब यह person बहुत दा आपको खोने से डरेंगे आपको किसी और के साथ में यह देख नहीं पाएंगे ऐसी energies है और अगर आप किसी और person के साथ में बात भी करोगे या किसी और के साथ में आप communication भी करोगे तो यह चीज इस person को बिलकुल भी रास नहीं आने वाली है next card आपके लिए आया हुआ है four of all definitely marriage के लिए आपको propose करने वाले है upcoming time में तो इनका next action आपको marriage proposal देने का है and अगर यह वीडियो पसंद आएगा इस तो please इस चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें and share भी ज़रूर करें thank you